हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने वाला हूं होहेम का 3X i-steady X Gimbal तो यह ऐसे सील बॉक्स में आता है अभी मैं इसका सील ओपेन कर लिया आप देख सकते इसका बॉक्स ऐसे देखने में आता है यह प्लास्टिक कवर मे लिखा हुआ है और होहेम प्रो एप्लिकेशन का एक क्यूवर कोड दिया हुआ है अब मैं इसका बॉक्स को ओपेन कर लेता हो और देख लेतों अंदर क्या क्या मिलता है तो पहले देख लिए यह चाइपड मिल जाता है होहेम का अच्छा क्वालिटी का है और नीचे राव ब्रेंडिंग के लिए और यह केविल भी अच्छा है इसके बाद आपको मिल जाएगा यह आइस्टेटी एक्स गिम्बेल जो बहुत ही लाइट वेट है और बहुत ही सुन्दर देखने में अच्छा फिनिशिंग के साथ और लास्ट में मिल जाता है यह एक पाउश जिस प एक जोयस्टिक दिया हुआ है और यहाँ पर LED इंडिकेटर भी दिया हुआ है साइड में आपको मिल जाएगा एक जूम इन जूम आउट का एक ट्रीगर और यहाँ पर साइड में मिल जाएग एक USB-C पोर चार्जिंग के लिए और उसके नीचे एक रिसेट बटन क्वालिटी इसका बहुत ही अच्छा है यहाँ पर देख सकता आइस्टेडी एक्स लिखा है इसका फिनिशिंग और लुक्स दोनों भी बहुत ही अच्छा है यहाँ पर होयम का ब्रेंडिंग है और इसका जो मोबाल होल्टर है यह पूरा राबर पैड़ेट किया हुआ है ताकि मोबाल में कोई scratches ना आए और अच्छा से grip कर पाए यह एक 3-axis gimbal है तो देख लीजए यहाँ पर यह फास्ट एक्सिस मिल जाते है जो यहाँ पर आप लॉक कर सकते हैं सबी एक लॉक सिस्टेम दिया हुआ यह बहुत ही एक अच्छा चीज है यहाँ और बीच में यह फ और यह वाला है थार्ड एक्सिस यहाँ पर भी एक लॉक मिल जाता है तो तीनों एक्सिस पर आपको लॉक मिल जाएगा ताकि आप जब इसको करेंगे ट्रैवलिंग के टैम पर यह तूट ना जाए और अच्छे से यह कॉम्पैक्ट होके आपका पाउच के अंदर चला जा इसली केरी खर पाए मैं है अब मैं आ गया हो मेरा विएडी पर और यह पर मैं आपको दिखाऊंगा यह मोबाइल को इस का साथ कर सकते हैं और कैसे इसको अनकर ना पड़ेगा तो first of all आपको अपको यह मोबाइल को उल्धा होल्ड्र कि अंदर लगा लेना और ऐसे लागाना होगा ताकि यह mobile कोई एक साइड में हिला हुआ ना रहा है जैसे आप देख सकते हैं यह लेफ्ट साइड में हिला हुआ है अगर यह mobile ऐसे तील्टेट रहेगा तो गिंबेल अच्छे से प्रोफर ली वाक नहीं करेगा इसको आपको mobile को पुरा स्ट्रेट र राकना पारेगा 3 सेगंड के लिए और यह आटमेटिक ओन हो जागा और मोबाइल को अपने जागा में यह सेट कर लेगा फोन कोई भी डिरेक्शन में रहेगा तो यह पावर बटन को डवर प्रेस करने से यह नॉर्मल पोजिशन में आ जाएगा अभी मैं यह गिंबेल को इस बटन करने से तो इसको रायट और लेट को करएगा तो यह उपार नीचे जाब करर कऱें यह फोन मेरा मुव्मेट को करने से यह सेकिंड मोड में चला जाएका जो है पैंट को फॉलो कर रहें ह।TIONale हे उसके लिए यह यहाट कर है कि लिए ना कुछा की मेरा movement को follow नहीं कर रहा है अब जो third mode है वो है all follow mode left button को click करके power button को three times press करने से यह third mode पे चला जाता है तो है all lock mode तो देखिए मैं हाथ को किसी भी direction में move करूँगा phone एक ही position में lock रहेगा देखिए कोई भी movement follow नहीं कर रहा है अब left button को press करके power button को four time press करने से यह fourth mode पे चला जाएगा जो है all follow mode तो आभी देखिए मैं gimbal को कोई भी direction में move करूँगा तो phone वही direction follow कर रहे देखिए pan tilt कोई भी direction पर आप move किजिए phone वही direction follow कर रहेगा जो joystick आता है उस joystick के through से आप phone को कोई भी direction पर move कर पाएंगे ok हो हैं का, ho a am.pro application ships के अंदर settings पर जाकर आप settings कर सकते are को जोस्टिक से movement fast चाहिए या slow चाहिए आपको joystick से pan का movement को methodaire forcé core सब settings सबाजी आपको ho a am pro application के अंदर मिल जाएगा तो देखिए यह बहुत smoothly je move करता है ये gimbal से बहुत ही आच्छा stable video आता है नॉर्माल फोन के हिसाब से गिंबेल अगर यूज करेंगे तो बहुत ही स्टेबल फूटेज आपको मिल जाएगा तो देखिए यह उपर नीचे भी होड़ा है अब मैं पावर बटन कर टू टाइम स्प्रेस करूंगा तो यह बैक टू दे नॉर्माल पोजिशन आ जाएगा उसको यह एक ही गिंबेल मिला जहाँ पर आप वाइड एंगल पर भी शिफ्ट करेंगे तो इसका जो मोटर है पीछे का वो कैमेरा लेंस के अंदर नहीं आ जाते हैं बाकि कोई भी आप गिंबेल ले लिजिए मोबाइल का सब में आप जब वाइड एंगल में मूफ करेंगे तब पीछे का जो मोटर है गिंबेल का वो विजिबेल हो जाते बाट इस पर एकदम भी विजिबेल नहीं होते हैं यह सबसे बड़ा चीज है जिसके लिए मैं यह इसको पीछे से अब देख सकते हैं इसका मोटर बहुत ही छोटा है यह कैमरा लेंस के बीच में नहीं आता है इसके लिए थोड़ा मूवमेंट थोड़ा रेस्टिक्टेड हो जाता है फिर भी यह चल जाता है यहां पर बैटरी ब्लुटूथ और मोट का LED इंडिकेटर मिल जाते तो इसका फंक्शन में आप लोगों को समझा दूंगा भी जब मैं सेकेंड मोट पर जाओंगा तब यहां पर देखिए LED इंडिकेटर जो है वह दो बार ब्लिंग करेगा और इसके बाद जब मैं थार्ड मोट पर जा रहा हूं तो देखिए LED इंडिकेटर तीन बार अब मैं फोर्थ मोट पर जाके दिखाऊंगा LED इंडिकेटर चार बर ब्लिंग करेगा यह चार बर ब्लिंग कर रहे है और जब फास्ट मोट पर जाएंगे तो LED इंडिकेटर जाला हूँआ रहेगा पावर बटन कर थी सेकेंड प्रेस करके रखेंगे तो यह स्वीच अफ ह हो जाएगा तो दिखी यह स्वीच अफ हो गया फिर सब 3 सेकेंड प्रेस करके रखेंगे यह स्वीच अन हो गया साइड में जो जूम इन आउट का ट्रीकर है वह सीव आप हो हैं प्रो एप्लिकेशन में यूज कर पाएंगे बटन से आप पिक्चर क्लिक कर सकते हैं वीडि कर पाएंगे इस गिंबल के थ्रू से चली यह पर स्टार्ट रेकॉर्डिंग कर देता हूं तो यह है हो एंप प्रो एप्लिकेशन तो इसको मैं लेंस्केप मोड पर ले लिया अब यहां पर देखिए स्लो मोशन वीडियो रेकॉर्डिंग का उप्शन है टाइम लेप्स व वीडियो में फोकस कर सकते हैं यह स्मार्ट ट्रैकिंग आपका फेस को ट्रैक करेगा यह अब जहां भी मुव करेंगे गिंबल वहां पर मुव करेगा यह आउन रहेगा तो यह पर फ्लेश लैट का उप्शन मिल जाता है और नीचे यह आपर सेटिंग्स मिल जाता है जहां इहाँ से अपको कोई भी सinking का स्वार्किंग निचेंग कर सकते हैं गिंबल का फार्लो स्थी चेंज कर सकते हैं ऑटटयश कर सकते हैं यह सब वीडियो रेजूशन टैमार ग्रीड उन स्पीड्ट प्रफेशनल मोड्षेंश कर सकते हैं यह पर आपको मोमेंच्मिल सेटिंगसे चेंज qar सकते शेंच कर सकते हैं गेंबेल का फॉलो स्पिड चेंज कर सकते मोटरेस्पॉन्स रोल आours लॉटन व्हें जोस्टीक क्या मूवमटच चाहिए वो चेंज कर सकते है, auto calibration, कोई भी settings यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं यहाँ से आप video resolution, photo size, timer, grid, zoom speed, professional mode, सब कुछ चेंज कर सकते हैं यहाँ पर आपको moments मिल जाएगा, जो automatic transition है, panoramic video इसको क्लिक करना से ऐसे यह video automatic shoot कर देगा यह inception mode, 180 degree और 270 degree का इसको क्लिक करना से ऐसे वीडियो shoot कर देगा, आपको manually कुछ move नहीं करना होगा यह है dolly zoom, दीकि subject को focus में रखके background move होता इसमें और यह fantastic rotation, इस सब automatic movement है यह, आपको manually कुछ नहीं करना होगा यह है smart motion time lapse, यह था मेरा आज का gimbal का review और unboxing और यह gimbal से बहुत ही stable video आप शूट कर पाएंगा, तो आज का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा तो मेरा चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को like कीजिए, वीडियो में comment कीजिए और वीडियो को share करना पर एक दम भी मत भूलिए झाल को